प्रतिक राजनीतिक दल चुनाव का समय आता है तो अपने अपने चुनाव घोसरा पत्र में यहाँ वाइदा करते हैं कि अगर हमको सेवा करने का आउसर मिलेगा तो हम इस देश से गरीबी दूर कर देंगे हर हाथ को काम देंगे लेकिन मुझे दुख से कहना पड़ता है कि आज पचपन वर्ष की स्वतंता के बाद जो भी सरकारें केंदर में आईं वे केवल मात्र घोसडाएं करके चली गईं ऐसी इस्ति में केवल मात्र इस सदन में विधेयक लाने से या यहां लंबे चोड़े भासर देने से इस समस्या का समाधान नहीं हो सकता इस समस्या के समाधान के लिए कोई ठोस कारिकरम बनाने की आवस्यकता है और जब तक कोई ठोस कारिकरम नहीं बन जाता कभी भी इस समस्या का समाधान नहीं हो सकता आज सबसे बड़ी चिंता का विशय बढ़ी हुई जन संख्या है इस देश में जहां सव करोण की जन संख्या है वहां हर वर्ष एक करोण असी लाख के करीब लोग जन में लेते हैं इस प्रकार की बड़ती जन संख्या पर रोक लगाना सबसे पहले आवस्यक है मैं तो यहां तक कहूंगा की जहां तक परिवार नियोजन का कारिकरम है यह एक सरकारी कारिकरम है इसमें धर्म के आधार पर किसी को छूट नहीं मिलनी चाहिए धर्म के आधार पर किसी को दूसरी साधी करने की अनुमती नहीं मिलनी चाहिए जब तक यह बढ़ती जन संख्या पर नियंत्रण नहीं होगा अंकुस नहीं लगेगा तब तक इस समस्या का समाधान नहीं हो सकता आज जैसा माननी सदस ने कहा सबसे बड़ी समस्या बेरोजगारी की है इस समय लगभग चार करोण लोग इस देश में बेरोजगार हैं और वरतमान सदी के सुरू में यह संख्या दस करोण हो गई है यह ठीक है कि हर व्यक्ति को आज सरकारी नवकरी उपलब्द करवाना कठिन ही नहीं असंभव है मैं अपने प्रांत का उधारान देना चाहूंगा कि कुल जन संख्या हिमाचल प्रदेश की 54 लाख है आज उस जैसे प्रदेश में सरकारी कर्मचारियों की संख्या एक लाख साथ हजार है अगर हर व्यक्ति सरकारी नवकरी ढोडने जाएगा तो कोई भी सरकार हर व्यक्ति को सरकारी नवकरी नहीं दे पाएगी कोई समय था जब हम यह मान कर चलते थे कि उत्तम खेती है मध्यम व्यापार है और सरकारी नवकरी सबसे बेकार है लेकिन आज बिलकुल उल्टा हो गया है महोदय सतत अधोगिक आर्थिक तता सामाजिक प्रकत हेतु नित नई या सुधरी हुई प्रदोग की की प्रयोग की महत्त पूर्ण और निडायक भूमिका है जो आज के बदलते हुए परिवेश में नए आयामों और चुनोतियों के साथ उभर कर आ रही है इस दोर में प्रदोग की में क्रांतिकारी परिवर्तनों की आसाएं हैं प्रदोग की के छेतर में बहुत देशी क्रियाएं हैं इस परधाएं और चुनोतियां बढ़ेंगी प्रदोग की के व्यापारी करण में एड लगेगी और उत्पन चुनोतियों से निपटने के लिए प्रदोग की हस्तांत्रण कार में विश्तरित जन समुदाय को आंदोलित करना होगा प्रदोग की के इस्तम सदपयोग के रास्ते में जिन मुख्य चुनोतियों से निपटना है वे हैं बदले हुए परिवेश में संपूर प्रगत है तू प्रदोग की के लच्छ को निर्धारित करना अथवा पुनह परिभासित करना उप्युक्त प्रदोग की का चुनाओ करना तथा इसके हस्तांत्रण को युक्ति पूर्ण रूप से प्रभाव कारी बनाना गलत प्रदोग की के परियोग से बचना स्वयम में एक चुनोती भरा कार होगा भारत में वस्तुतह प्रदोग की की विकास युम परियोग को उतना बढ़ावा नहीं मिल रहा है जितना आपेच्छित है उच्च प्रदोग की में ब्रिधी जादातार ब्यापारिक इस परदाओं का आप्रत्यच पैडाम है ना कि वांचित संपूर प्रगती हेतु सुन्योजित क्रिया के रूप में देश की अधिकांस जन संख्या गाओं में है अतहा देश की समान रूप से विकास हेतु चुनी हुई ग्रामोन मुखे प्रदोगी का प्रियोग एक अनिवार आवस्च चकता है क्योंकि मात्र परामप्रागत कर्शी कारियों के माध्यम से गाओं की आर्थिक इस्तिती को अपेच्छित इस्तर तक उन्नत करना संभव ना होगा प्रदोगी के अनेक भीशाण पैडामों से यहां सिद्ध हो गया है कि यदि प्रदोगी की स्वयम में अपना उद्देश हो तो यहां वर्दान के बजाए अभिसाप हो सकती है सैच्छिक अर्थ में प्रदोगी की उस बैज्ञानिक अभियांत्र की और प्रबंध संबंधी ज्ञान का समन्मेत स्वरूप है जिसके द्वारा किसी तकनीकी कार की धारणा और अभिकल्पन बन सके जानकारी को बिकास आत्मक इस्तर पर परिवर्तित किया जा सके और उसके माध्यम से वस्तुओं और सेवाओं का निर्माड बितनाड तथा उप्योग संभव हो सके इस पस्ट है कि यह सुद्ध और दोगिक धाना मानवी उद्देशों से स्वतंत्र है तथा भीशान पैडामों तक पहुँचाने वाली सिद्ध हो सकती है अतहा परिभासा में यह सर्थ लगाना अनिवार है कि प्रद्द्ध की के रूप में इस प्रकार की विवस्थित जानकारी और संयत्र आदी निर्दिष्ट मानवी उद्देशों की प्राप्ती में सहायक हो और विनासकारी प्रभावों से मुक्त हो आज जबके सामाजे आवस्यक्ताएं कानून के रूप में हैं तो प्रद्द्ध की का इनके अनुरूप होना संबैधानिक आवस्यक्ता भी है सास्त्री जी ने वहाँ जो कुछ किया वह भारत के लिए नया नहीं था तासकंद समझोते में जो सबसे अच्छी बात थी वहाँ यह थी कि मतभेदों का निप्टारा हतियार उठाए बिना होना चाहिए कि यह जो खुआ होना चाहिए